आज है 28 मैई 2020 नमस्कार दोस्तों मैं हूँ एस्तिय वर्मा और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आज के करेंट अफेर्स की तो चली स्टार्ट करते हैं लाश्ट वीडियो में हमने आपके लिए एक पर्सन चोड़ा था पर्सन था हाली में तसाई इंग वेन ने किस देश के राष्ट्रपती पद की सबत ग्रहन की है और हमने चार अप्सन आपको दिये थे फर्स्ट अप्सन फिलिपेंस सेकंड ताइवान थर्ड इसराइल फॉर देते हैं इस पर्सन का आंसर बताने से पहले आप यह वीडियो से पूज blunt पूरि देखें क्यूंगी इस वीडियो में इस परसन के बारे में अच्छे से डिटिएल से बताया गया है और साथ ही आज कि वीडियो के आने वाले सभी परसन इस वीडियो से पूच्छे तो वीडियो को ध्यान से देखे और वीडियो को देखने के बाद आज के सभी परसनों के आप आंसर दे तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो स्वागत हाफ सिरी का इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ चीन के शाथ वरते टनाव के बीच ताइवानी राष्टपती तसाई इंग वें ने रिकोर्ट रेटिंग के साथ अपने दूसरे कारेकाल की शुरूआत की और इस दोरान उन्हों ने चीनी राष्टपती सी जिनपिंग के साथ त्रेश अस्तितों के अधार पर बार्चित की पेस्टस भी की है ताइवान की राजधानी ताइपे में अपने दूसरे कारेकाल की शुरुआत के मौके पर आयोजित एक प्रेड के दोरान 63 साल की राश्ट्रपती तसाई इंग वेन ने कहा है कि वह चीन के साथ बाचित कर सकती है लेकिन एक देश दो सिस्टम के मुद्धे पर नहीं ताइवानी राश्ट्पती साई इंग वेन ने अपने दूसरे कारेकाल की शुरुआत पर चीन के साथ समंदों को सुधारने पर जोड़ दिया हालांकि उन्होंने स्वेस्ट सब्दों में कहा है कि वह चीन के साथ होंकों की तरहें एक देश दो सिस्टम के मुद्धे पर बाचित नहीं करेंगी वहीं आपको बता दें चीन ताइवान को अपना हिस्सा और डीपीपी की नेता साई को अलगावादी मानता है साई की डेमोक्राटिव प्रोग्रेसिव पार्टी डीपी ताइवान की सबसे मजबूत पार्टी बन चुकी है जनवरी में हुए चुनाओं में रिकोर्ड जीत से डीपी ने दूसरी पार्टियों को बहुत पिछे छोड़ दिया है ताइवान से जुड़ी हुई अगली बड़ी खबर यह है कि चीन भाज़पा के तैवान प्रेम से तिल मिलाया हुआ है दरसल पूरी बात यह है कि सत्तारुड भाजपा द्वारा ताइवान की लोकतांत्रिक रूप से चुने गई सरकार को समर्थन देने से तिलमिलाई चीनी कम्मिनिस्ट पार्टी सीसीपी के सासन ने भारत को इस त्रहें के क्रत्तियों से बचने को कहा है भाजपा के दो सांसदों मिनाची लेखी और राहुली कसवान ने ताइवान की नव निर्वाची तराष्टवती साई इंग्वेन के सपत ग्रहन समारों में वर्चुली भाग लिया था और उन्हें बडाई दी थी इस कारिकरम में अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो समेथ 41 देशों के 22 परतिनिद्यों ने भाग लिया था अगली बड़ी ख़बर जो की महाराष्टर से जुड़ी हुई है सीम उद्धव ठाकरे वे सरद पवार की मुलाकात को लेकर कई परकार के कयास लगाई जा रहे हैं दरशल हुआ यह कि महाराष्टर में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और राष्टरवादी कांग्रिस निता एन्सीपी निता सरद पवार की मुलाकात के बाद कई तरह की सुख बुगाट थी भारती जन्ता पारटी अर्थात विजेपी ने उद्रो सरकार पर संकट की बात कही थी लेकिन अब खुद सरद पवार ने साफ कर दिया है कि आखिर इस मुलाकात का एजेंडा क्या था NCP चीफ सरद पवार ने कहा कि हम सभी दल उद्धो सरकार के साथ है मेरी मुलाकात का मुख्य उदेशी कोरोन के खिलाफ लड़ाई को लेकर कुछ सुजाओ देना था उद्धो सरकार के उपर किसी परकार का संकट नहीं है अगली बड़ी घवर चीन सिमा विवाद को लेकर है चीन के साथ तनातनिय के हालात के बीच परधानमंत्री मेरेजनर मौदी ने मंगलवार साम परधानमंत्री कारेले पीमो में लड़ा के आलात पर विस्तरित रिपोर्ड ली है पीमे राष्ट्री सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और सीडियस जर्नल जनरल विपिन रावत से आलात की जानकारी ली जनरल विपिन रावत में तीनों सेनाओं की तरफ से मोजूदा इस्तिती और उससे निपड़ने के इनपड दिये है और साथ ही सेनाओं की त्यारियों का पूरा खाखा पेश किया गया है आपको बता दें पिछले कुछ दिनों से पूरिवी लदाक के आसपास सटे चीन की इलाके में चीन और भारत का सिमा विवाद चल रहा है अगली बड़ी खबर है कांग्रेशी में तार राहुल गांदी से जुड़ी हुई राहुल गांदी ने सरकार से कहा है कि नेपाल चीन बोडर की सच्चाई बताएं गोरतलब है कि इसने कुछ दिनों से उत्तर के बोडर पर भारत और नेपाल के बीच खीनितान जारी है वहीं नेपाल की ओर से लगातर ब्यानबाजी की जा रही है दोनों देशों के बीच सड़क निर्मान को लेकर एक विवाज सुरू हुआ था जो अब तक जारी है आठ मही को दार्चुला लिपू लेक में भारत ने सड़क का उड़गातन किया था जिसको लेकर नेपाल ने विरोध दर्ज करा है था नेपाल इन इलाकों पर अपना डावा पेस करता रहा है इसके बाद नेपाल ने एक नया नक्सा जारी किया था जिन में कुछ इलाकों को अपने छेतर में सामिल कर लिया था काला पानी, लिपुलेक और लिम्पिया धुरा को नेपाल ने अपने छेतर में सामिल कर लिया था जिसके बाद भारती विदेश मंत्राले की ओर से जवाब दिया गया था कि नेपाल से हम अपील करते हैं कि ऐसे बनावटी कार्टोग्राफिक परकासित करने से बचें साथ ही भारत की संपरभुता और छेतरी अखंड़ता का सम्मान करें लेकिन नेपाल के परधान मंत्री की ओर से दिये गे बियान के बाद यह विवाद और बड़ता नजर आ रहा है दरसल नेपाल के परधानमंत्री केपी सर्मा ओली ने यह का था कि वो भारत को एक इच जमीन नहीं देंगे इस वक्तेवे के बाद अभी भारत और चीन के साथ भारत और नेपाल के समंधों में भी तनाव बना हुआ है तो डियर फ्रेंज यदि आपने वीडियो अच्छे से देख ली है तो आपको इस परसन का आंसर मालूम हो गया होगा परसन था हाली में तसाई इंग वेन ने किस देश के राश्ट्रपती पद की सपत ग्रहन की है चार ओप्सन थे फिलिपिंस ताइवान इसराइल और ब्राजिल तो सही आंसर है ओप्सन नमबर बी ताइवान तो चलिए फ्रेंज आज की वीडियो का पहला परसन लेके आते हैं और जैसा कि हमने आपको बताया है कि सभी परसन अभी जो दिखाई गई वीडियो है उसी से पुछे जाएंगे अगर वीडियो को आपने ध्यान से देखा है तो इन सभी परसनों की आंसर आप देश केंगे तो आज का पहला परसन है ताइवान की राष्ट्र पती साइं इंग वेन ने रिकोर्ट रेटिंग के साथ राष्ट्र पती के तोर पर अपने दूसरे कारेकाल की शुरुवात कर दी है इस दोरान किस अमेरिकी विदेश मंतरिये ने मंगलवार को उनको बढ़ाई दी चार उप्षन हैं आपके पास फर्स्ट उप्षन माइक पॉम्पियो शेक्ड उप्षन डोनाल्ड ट्रम्प थर्ड उप्षन एंटोनियो लूटरेज और फॉर्थ उप्षन स्टीव एलवा तो यदि आपको इस परसन का अंसर मालूम है तो कमेंट करके बता दीजिए जैसे कि हमने बताया कि अगर वीडियो को अपने गोर से देखा है तो आप आंसर दे पाएंगे तो चलिए हम आंसर बता देते हैं इसका आंसर होगा ओप्षन नमबर ए माइक पॉम्पियो तो यह है पहला परसन था चलते हैं दूसरे परसन की और दूसरा परसन है वर्तमान में चीन के राष्ट्रपती हैं फर्स्ट ऑप्षन बेनी गैंटेज शेकंड ऑप्षन डोनाल ट्रम्प थर्ड ऑप्षन एंटोनियो गुटो रेज और फॉर्थ ऑप्षन है शी जिनिपिंग तो आप अपना आंसर दे सकते हैं कमेंट करके चलिए हम आपको बता देती हैं इस परसन का जो सही आंसर है इस परसन का सही आंसर है ओप्षन बर डी शी जिनिपिंग चलते हैं अगले परसन पर परसन बर तीं वर्तमान में ताइवान के शिर्श राज़नीतिक दल डी पी पी का पूरा नाम है चार उप्सन हैं फर्स्ट उप्सन डेमोक्रेटिक पब्लिक पार्टी सेगन उप्सन डेमोक्रेटिक प्रेजिडेंट पार्टी थर्ड उप्सन डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी और फॉर्थ है डोमेस्टिक पीपल्स पार्टी यदि आपको आंसर आता है तो कमेंट करके बताईए जैसा कि हमने बताया है वीडियो को आप लगातार सही देख रहे हैं मतलब भी ना स्किप किये देख रहे हैं तो आप इस परसंड का आंसर दे सकते हैं तो चलिए हम बता देते हैं आपको इस पर्षन का सही अंसर है ओप्षन नमबर सी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी चलते हैं अगले पर्षन पर पर्षन नमबर चार हाल ही में चर्चित भाजबा के किस या किन सांसद या सांसदों ने ताइवान की नव निर्वाच सित्राष्ट चपती तसाई इंग वेन के सपत गरहन समारों में वर्चुली भाग लिया तो फॉर्स्ट आप्शन है मिनाक्षी लखी सेकड है राहूल का सवान थार्ड अप्शन है दोनों ने और फॉर्द आप्शन है इंद में से किसी ने नहीं याने इन में से किसी ने भ भाग लिया जिसको लेकर अभी विवाद चल रहा था चीन ने आपती दर्ज कराई थी कि भारत चीन और तैवान के आंत्रिक मामलों में दखल दे रहा है वरतमान में महाराष्टर के मुख्य मंत्री है फर्स्ट अप्शन देवंदर फडर नुईस सेबन अप्शन उद्धव ठाकरे थर्ड सरद पवार और फोर्थ योगी अधित्यनाथ तो आप अपना आंसर दें चलिए हम आपको आंसर बता देते हैं इसका आंसर होगा उप्शन पवार सी जो मीटिंग की थी वह मीटिंग की कारण थोड़ा सा संस्य बना हुआ था इसी कारणी हुद उठाकरे चर्चा में है चलिए अगला परसन परसन नमबर छे दार्चुला लिपूलेख में भारत ने सड़क का उद्धाटन किया था जिसको लेकर किन किस देश ने व पॉर्थ ऑप्शन बुठान तो आप अपना आंसर दीजिए देखिए आप अपना आंसर देते हैं वक्ति वीडियो को पोज कर सकते हैं चलिए हम आंसर आपको बता देते हैं ऑप्शन नमबर सी नेपाल मैक्सिमम स्टूडन्ट में एच चीन किया होगा देखिए फिलाल व भारती स्थानों को दिखा कर अपना बताय है तो वीवाद चल रहा है नेपाल के साथ नेक्स्ट किस्ट नमबर सेवन काला पानी लिपू लेक और लिम्पिया धूरा है फर्स्ट ऑप्शन भारत चीन विवादिच्छेतर सेग्ड़ भारत पाकिस्तान विवादिच्छेतर और फॉर्थ ऑप्शन भारत बुटान विवादिच्छेतर तो आप अपना आंसर दीजिए वीडियो को पोज करके कमेंट कर सकते हैं अब आपना अंसर अगर आप हमारी वीडियो लगातार देख रहे हैं तो हमने जो वीडियो क्लिप आपको दिखाई थी उसमें इसका आं परज कराई है चलिए अगले परशन पर चलते हैं परशन नमबर एट वर्तमान सीडियस कौन है फर्स्ट ऑप्शन जन्रेल वीपिन रावत सेगन अजीत डोबाल थार्ड ऑप्शन नरेंदर राव और फॉर्थ ऑप्शन एके भंडार कर तो वीडियो कोज करके आप अपना अंसर दे सकते हैं तो आपका सही अंसर है ऑप्शन नमबर एग जन्रेल वीपिन रावत अभी हाली में परधान मंतरी नेरंदर मोदी के साथ वीपिन रावत अजीर डोपाल ने हाई लेवल मीटिंग किया है चीन के मुद्दे पर लेकर तो इस कारण ये अभी चर्चा में चलते हैं अगले परसन परसन नमबर 9 की और वर्तमान में नेपाल के परधान मंतरी हैं तो फर्स्ट अप्शन है कुमार धरम सेना सेक्ड़ अजे सेन थर्ड अप्शन है केपी सर्मा और फॉर्थ है एके बंडार कर तो आप अपना कमेंट दे सकते हैं तो हम सही अंसर बता और आपका है सी सी बिल्कुल सही है के पी सर्मा अभी के पी सर्मा अपने एक विवादी बयान की कारण चर्चा में है और अभी हाली में नेपाल और भारत की मिद्धे तनाव की स्तिती बनी हुई है चलते हैं अगले परसन परसन नंबर 10 की और आज की वीडियो का ये लास्ट परसन है वर्तमान राष्ट्री सुरक्षा सलाहकार कोन है फर्स्ट अजीत डोभाल सेकेंड वीपिन रावत थर्ड अप्शन मदुसुदन सर्मा फॉर्थ एक के बंडार कर तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अजीत डोभाल तो डियर स्टुडेंट्स यह थे जिस पर हम अगली वीडियो में चर्चा करेंगे इसका अंसर अभी नहीं बताने वाले आप अपना उतर देना चाहें तो कमेंट करके देश सकते हैं परसन है आज का आपके लिए हाली में किस देश में कोविट 19 से मरने वालों की संख्या एक लाग के पायर पहुंच गई है फर्स्ट ऑप्शन पिटली, शेगन ऑप्शन ब्राजिल, थर्ड ऑप्शन जर्मनी और लाश्ट ऑप्शन फॉर्थ ऑप्शन अमेरिका इस परसन का जो भी सही आंसर है वह है आप कमेंट करके बदा सकते हैं हम आपकी कमेंट का इंतिजार करेंगे साथ ही इस परसन का जो वह हम अगली वीडियो में आपसे शेयर करेंगे साथ में आंसर बताएंगे साथ में ही जो भी इससे समन्दित है उसके बारे में हम कोविड-19 पर चर्चा करेंगे तो दियर फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छ लगी हो तो हमारे यूटुब चैन और कमेंट के मादम से अपने सुझाओ अवस्य दे तो आगे दिजिए इस वीडियो में इतना ही नेक्स्ट एक अन्य वीडियो के साथ फिर मिलागा थोगी तब तक लिए बाई टेक केर